हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ सिंपल सी home remedies और कुछ tips जिससे कि आप घर में काम करते करते, किचन में काम करते करते अपने स्किन और अपने बालों की केयर कर सकते हो बिना ज़्यादा एफर्ट डाले। ये जो वीडियो है वो बहुत हेल्पफुल है उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं या फिर जो हाउस वाइफ्स हैं मेरी तरह, जिनके छोटे बच्चे हैं या घर का सारा काम उनके ऊपर होता है और अपने लिए वो टाइम नहीं निकाल पाते हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो अगर आप भी उनमें से हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और फिर वीडियो को पूरा देखिए। मेरा नाम है नीलिमा, आप देख रहे हैं Nari jivan. सो, देर न करते हुए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। और आज की वीडियो को शूट करने के लिए आपको चलना पड़ेगा थोड़ी गर्मी में, यानी कि मेरे किचन में, क्योंकि जो हैक्स हैं वो शुरू होंगे किचन से। तो चलिए, welcome. जब भी आप किचन में सब्जियां काट रहे हो तो टमाटर, आलू, खीरा कुछ भी काटते हुए उसकी एक स्लाइस कट कर लो इस तरह से, जैसे कि अभी मैंने एक टोमेटो की स्लाइस ले ली है। और इस पे आपको डालना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब किचन वाला हल्दी आप यूज़ मत करिएगा, नहीं तो फिर बिना मौसम की होली हो जाएगी। तो आपको ये कसूरी हल्दी जो होती है वो यूज़ करनी है। सिर्फ एक चुटकी आपको यूज़ करना है। ऐसे आप टमाटर पे लगा दीजिए अच्छे से और फिर इसको अपने पूरे फेस पे सब्जियां काटिए आप। और आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स आपका जो ये फेस पैक है वो सूख जाएगा और आपकी सब्जियां कट के तैयार हो जाएंगी। तो जब सब्जियां कट जाए, पंद्रह मिनट हो जाए, फेस पैक सूख जाए, तो फिर फेस पैक को आपको नॉर्मल पानी से धो लें। इसको मैंने कर लिया है वॉश और फ़र्क आपको तुरंत ही दिख जाएगा। तो आपको करना ये है कि जब भी आप कोई फल कट करेंगे तो आपको उसे खाने से पहले एक दो पीस को बाउल में रख के अपने फ्रीज़र के अंदर रख देना है। देखिए, ऑलरेडी मैंने कल के जो फ्रूट्स हैं उन्हें फ्रीज़र के अंदर रखा हुआ है और ये अभी पूरा आइस बन चुका है। और करना ये है कि ये जो आइस के फॉर्म में आपको फ्रूट्स दिख रहे हैं उनमें से कोई भी एक टुकड़ा आपको, जैसे कि मैंने ये पपीता रखा हुआ था, इसमें से कोई भी एक टुकड़ा आपको उठाना है और अपने फेस पे रब करना है। खाना बनाने के बाद या शाम में जब भी आपको टाइम मिले आप इसके टुकड़ों को लीजिए और पूरे फेस पे मसाज करिए। ये आपको ice facial और fruit फेशियल दोनों के बेनिफिट्स देंगे, क्योंकि ये बिल्कुल बर्फ़ की तरह जम चुके हैं और जब आप इसे रब करेंगे तो आपको फ्रूट्स के भी बेनिफिट्स मिलेंगे। इस तरह से आपको पाँच मिनट दस मिनट जितना भी आप करना चाहते हैं आप अच्छे से अपने फेस पे मसाज करिए।
और then so face को मैंने कर लिया है वॉश और मेरे चेहरे की साइन आप देख सकते हो। इतनी गर्मी में किचन में भी फेस इतना साइन कर रहा है। थोड़े से पंखे की नॉइज़ आ रही होगी आपको क्योंकि अभी मैं घर में अपने किचन में इस वीडियो को शूट कर रही हूँ।
अभी मैं बनाने जा रही हूँ घर की चीज़ों से बना हुआ स्क्रब, जो आप अपनी पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं और आपकी पूरी बॉडी पे जो डेड स्किन्स हैं वो हट जाएंगी और आपकी बॉडी का कलर भी पूरा लाइटन एंड ब्राइटन हो जाएगा। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो मेरे हाथ में है वो है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप कोको पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। सो ये दो चम्मच मैंने यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर लिया है और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी चावल का आटा। ये घर के चावल हैं जिसे मैंने मिक्सर में पीस लिया है और अब इस आटे को आप उतना मिक्स कर दीजिए जितना आपको लग रहा है कि आपकी पूरी बॉडी के लिए स्क्रब हो जाएगा। तो चार से पाँच चम्मच चावल का आटा इसमें मिक्स कर दिया है मैंने। अब हम इसमें मिक्स करेंगे coconut oil. अगर आपके पास वर्जिन coconut oil है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो पैरासूट भी काम कर जाएगा। सो, आपको इसमें यूज़ करना है एक चम्मच coconut oil ताकि आपकी बॉडी जो है वो स्क्रबिंग के बाद ड्राई ना हो जाए। अब हम इसमें यूज़ करेंगे हनी। हनी जो है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। सो, हम इसमें उतना हनी मिक्स करेंगे कि ये एक अच्छा सा पेस्ट के फॉर्म में आ जाए। अगर आपके पास हनी नहीं है तो आप दही भी यूज़ कर सकते हो, उसकी जगह पे दही भी काफ़ी अच्छा होता है। बस अब इसको मिक्स कर देना है और ये आपका हैंडमेड बहुत ही कम और घर की चीज़ों से आपका जो स्क्रब है वो बनके तैयार हो जाएगा। इसको आप पूरी बॉडी पे नहाने से पहले स्क्रब करिए और आपकी पूरी बॉडी का कलर जो है वो फेयर होगा और आपकी सारी डेड स्किन जो है वो निकल जाएंगी। गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। तो ये हमारा स्क्रब बनके तैयार है, इसे हम रख देंगे साइड में। अब मैं बनाने जा रही हूँ अपना Hair Mask. वैसे तो मैं अपने हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा केयरलेस हूँ, बट हाँ मैं सिंपल सरसों का या नारियल का तेल जो है शैम्पू करने से पहले ज़रूर लगाती हूँ। दस पंद्रह मिनट मसाज करती हूँ अपने स्कैल्प की।
बस। और संडे के दिन मैं ये फेस मास्क जो मैं बनाने जा रही हूँ अभी, वो मैं लगाती हूँ, कोशिश करती हूँ लगाने की, हर संडे नहीं तो कभी कभार तो लगा ही लेती हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए दही। दही जो होती है वो हमारे हेयर्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और इसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है आपके बालों में या फिर रफनेस है तो उसे भी दही दूर कर देती है। और दही के अलावा आपको इसमें ऐड करना होगा हनी। हनी नहीं है तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, वो भी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। और हनी ऐड करने से आपके अगर स्कैल्प पे कोई इन्फेक्शन है वो दूर हो जाएगा और आपके बालों में नेचुरल साइन आएगी। सो, दही में हम ऐड करेंगे एक चम्मच हनी। और अगर आपकी स्कैल्प ड्राई हो रही है या फिर आपके बाल जो है वो रफ़ हो रहे हैं तो वैसे तो दही भी अच्छा काम करता है, बट अगर एक्सट्रीम ड्राइनेस हो रही है तो आप इसमें एक चम्मच कोकोनट ऑयल भी डाल देंगे। इससे आपको एक्स्ट्रा ऑयलिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपको इसमें ऑयल का बेनिफिट भी मिल जाएगा। तो ये हमने कर लिया है अपना Hair Mask रेडी। इसको भी हम अभी साइड में रखते हैं। सो, चलो जी, अभी जल्दी जल्दी से हम अपना फेस पैक भी तैयार कर लेते हैं। फेस पैक के लिए मैंने लिया है थोड़ा सा दही और इसके बाद मैं लूँगी थोड़ा सा एक चम्मच बेसन। अगर आपके पास है अवेलेबल तो आप थोड़ा सा चंदन पाउडर भी डाल सकते हैं, नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चुटकी हमें हल्दी डालनी है। हल्दी आपको किचन वाली हल्दी यूज़ नहीं करनी है, हमेशा Wild turmeric कसूरी हल्दी जिसे कहते हैं वो यूज़ करनी है। और बस इसका पेस्ट तैयार कर देना है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ इन सारी चीज़ों को यूज़ करने का तरीका।
सबसे पहले हम लगाएंगे अपना Hair Mask. तो बस आपको कुछ नहीं करना है, बालों को इस तरह से कंघी कर लीजिए और फिर अच्छे से अपने स्कैल्प में इसको लगाइए और फिर पूरे बालों में आपको इसको लगा देना है। Hair Mask पूरे बालों पे लगाने के बाद बारी है फेस पैक को लगाने की। तो फेस पैक हम पहले बना के रख चुके थे, अभी हमें बस इसको अप्लाई कर लेना है अच्छे से पूरे फेस पे, सिर्फ लिप्स और आई एरिया को छोड़ के अच्छे से गले पे और
जो आपके कान हैं उसके भी आगे पीछे अच्छे से लगाइए, कानों पे, गले के नीचे। और पूरा फेस पैक और Hair Mask लगाने के बाद इस स्क्रब को आपको लेना है और आपको बाथरूम में जाना है। जब तक आप स्क्रब करोगे तब तक आपका जो Hair Mask है वो भी आधे घंटे हो जाएगा और आपका फेस पैक भी सूख जाएगा। उसके बाद आप नहा लो और आपकी सारी चीज़ें, आपकी बॉडी, आपका फेस, आपका हेयर, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। स्क्रब को you sorry scrub को यूज़ करना बहुत ही आसान है। आपको बस थोड़ा सा स्क्रब लेना है और इस तरह से सर्कुलर मोशन में अपनी पूरी बॉडी पे मसाज करना है। और मसाज करने के बाद आप नॉर्मल पानी से इसको धो दीजिए। इसके बाद आप शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये तो मैंने आपको तरीका बता दिया। अब मैं जा रही हूँ नहाने, मिलती हूँ आपको थोड़ी देर बाद। नहाकर आ गई हूँ मैं, और ये जो Hair Mask था ना उसे लगाने के बाद आपके बाल सॉफ्ट और शाइनी तो होते ही हैं, साथ में बहुत ही बाउंसी भी हो जाते हैं। तो बहुत ही अच्छा फील होने वाला है आपको अगर आप ये Hair Mask यूज़ करोगे। और फेस पैक तो इतने अच्छे इंग्रेडिएंट थे तो रिजल्ट तो आना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो ना और अगर यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको कौन सी टिप या कौन सी रेमेडी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन या कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं ताकि मैं उसका जवाब आपको दे सकूं या उस टॉपिक पे वीडियो बना सकूं, क्योंकि मैं आप लोगों के टॉपिक्स का वेट करती हूँ, आपके कमेंट्स का वेट करती हूँ। और जब लाइक और कमेंट्स आते हैं ना वीडियो पे तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत सारी मेहनत लगती है। वीडियो बनाओ, एडिट करो, अपलोड करो, और जब उस पर लाइक्स और कमेंट्स आते हैं तो फिर उन सारी मेहनत का कोई मतलब नहीं रहता है। सो, अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए। नमस्कार।